शद्धालों से भरा लोडर पेड से टक्राया दो महिलाओं की मौत जबकि एक दर्जन लोग खायल हो गए हैं खायलों को कानपुर नगर किया गया रहफर बता दे कि मंदिर दर्शन के लिए जा रहे थे कानपुर महीं मौके पर पहुंचे पुलस के आला रिकारी मंदिर में दर्शन के लिए जा रहे थे जिसके बाद ये हाथसा हो गया पूरा मामला रूरा थाना चेट के तीगाई गाव का बताया जा रहा है जनपद में तेज रफ्तार का कहर लगातार जारी है कानपुर देहाथ से आपको खबर दिखा रहे हैं जहाथ तेज रफ्तार का कहर जारी है वह शद्धालों से भरा लोडर पेड से जा टकराया वह शद्धालों के बाद दो माहिलाओं की मौथ हो गए जबकि एक दर्जन लोग घाल हो गए है वह शद्धालों को कानपुर नगर रेफर कर दिया गया मंदिर दर्शन के लिए जा रहे थे कानपुर जिसके बाद ये हाथसा हो गया मौके पर पहुँचे पुलस के आला अधिकारी पुलस पूरे माननी की शानवीन में जुट गई है और पुलस ने शवो को अपने कब्स मिले कर पुस्ट माटम के लिए भेज दिया है तेज रफ्तार का कहर लगातार जारी है कानपुर दिहास दिखावर आपको दिखारे हैं जहां तेज रफ्तार के चलते ही बड़ा हाथसा हो गया बता दे की रधालों से भरा लोडर पेड़ से जाटा कराया जिसके बाद दो महिलाओं की मौके पर ही मौत हो गए जबकि एक दर्जन लोग घाल हो गए हैं वह सानी लोगों ने घालों को गानपुर रेफर कर दिया काजगंच सहावर को त्वाली छेत्र में बीते जून महिने में